शादी के बाद महिलाओं को क्यों पहनना चाहिए बिचिया बिचिया पहनने के फाइदे आपको कर देंगे हैरान हमेशा इस तरह की पहने बिचिया दोस्तों महिलाओं को गहने पहनने का बहुत शौक होता है आज की इस वीडियो में हम आपको महिलाओं के ऐसे गहनों के बार इन्हें सुहाग की निशानी कहा जाता है। लेकिन इसके अलावा भी बिच्छिया पहनने के कई और महत्व भी हैं। आपको बता दें कि धार्मिक और जोति शास्त्र की माननेता के अनुसार विभाईत महिलाओं को हमेशा चांदी की बिच्छिया पहननी चाहिए। क्योंकि इसे सुहाग की निशानी माना जाता है और साथी साथ बिच्छिया चंदर से जुड़ी होनी की वज़े से मन को शांती देती है। क्योंकि चंदरमा को मन का कारक ग्रह माना जाता है। इसके साथ ही शरीर पर चांदी धारन करने से शरीर का तापमान नियंतृत रहता है और ग्रह बादा भी दूर हो जाती है। चलिए आपको बिच्छिया पहनने के फायदों के बारे में बताते हैं। पैरों में हमेशा चांदी की बिच्छिया पहने। सोनी की बिच्छिया शारीरिक गर्मी का संतुलन खराप करके रूग उत्पन कर सकती है। बिच्छिया एक खास नस्पर प्रेशर बनाती है जो की गर्भाशे में समुचित रक्त संचार परवाहित करती है। इस प्रकार बिच्छिया औरतों की गर्ब धारन शमता को स्वस्थ रखती है। दोस्तों पैरों में बिच्छिया पहनने से महिलाओं का हार्मोनल सिस्टम सही रूप से कारे करता है। बिच्छिया एक्रप्रेशर उपचार पदती पर कारे करती है। जिसे शरीर के निचले अंगों के तंत्री का तंत्र और माच पेशिया सबल रहती है। बिच्छिया मचली की आकार की होतो सबसे असरदार मानी जाती है। मचली के आकार का मतलब बीच में गोलाकार और आगे पीचे कुछ नोकदार सी। इसलिए जब भी बिच्छिया खरीदने जाएं तो इस तरह की बिच्छिया का ही चैन करें। आपको बहुत लाब मिलेगा इसके साथ ही अगर आप बिचिया पहनते हैं तो थ्वाइराइट की संभावना कम हो जाती है अब तो आप समझ गए होंगे कि महिलाएं पैरों में बिचिया क्यों पहनती हैं और इसे पहनने के लाब गया है आज की इस वीडियो में बस इतना ही म मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ नमस्कार